अगला सवाल दीपिका ने पूछा है, सद्गुरू, आपने एक दर्शन में कहा है कि आपको हर किसी से वैसे ही पेश आना चाहिए जैसे आप मुझसे पेश आते हैं, सद्गुरू आप करुणा वतार हैं, लेकिन मेरे घर में एक अमानुवी दुष्ट प्राणी है, उसमें आपको देखना मुश्किल हो जाता है, इस परिस्थिती में मैं उससे कैसे निप्टू हूँ। और आपकी कितनी भूमिका है एक दुष्ट जीव के निर्मान में। आपका किसी चीज को एक खास तरीके से देखना उनके बारे में नहीं है, यह आपके बारे में हैं। क्या आप अपनी आँखों को, अपने मन को, अपने दिल को, अपने शरीर को सुखद रखना चाहती हैं या दुखद आप इस बारे में अपना मन बना लीजिए। अब अगर आप उन्हें देखती हैं, मैंने कहा कि उस दुष्ट जीव को भी आप कृपिया ऐसे देखें जैसे कि वो मैं हूँ। मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको उसकी शिक्षाओं को सुनना है या उससे नए अभ्यास सीखने हैं। नहीं, मैं कह रहा हूँ कि अगर आपने मुझे देखा है आदर, भक्ती, प्रेम, स्नेह के भाव के साथ जो भी आपकी भावना है, अगर आपके पास वो है, तो कृपिया हर चीज़ को उसी से देखिए। क्योंकि मैं बस ये कह रहा हूँ कि आपके पास एक शरीर है, आपके पास एक मन है, आपके पास भावना है, उर्जा है, हम अभी आपकी भावनाओं के बारे में बात कर रहे हैं। अब आपको उससे वापस नहीं आना चाहिए, आपको ये देखना चाहिए कि उससे आगे कैसे जाएं। मैं कह रहा हूँ कि जो भी आपकी सबसे उंची या सबसे मधूर या सबसे शांदार भावना थी, उससे आधार रेखा बना दीजिए। आप वहाँ से वापस क्यों आ र हमने आपको ये एक समय पर कहा था, फिर मैंने देखा आप यहां बैठे, आनंद और प्रेम के आंसू अपनी आँखों से बह रहे थे, फिर मैंने कहा हर किसी को उसी तरह देखिए जैसे आप अभी मुझे देख रहे हैं, क्योंकि ये आपकी आँखों को, आपके मन को, आप के जीव को मधुर और शांदार बना देगा, ये उनके बारे में नहीं है, खास कर अगर वो मुश्किल दे रहे हैं, फिर आपको अच्छी ट्रेनिंग मिल रही है, अगर आप नर्क जाते हैं, तो भी आप अच्छे से रहेंगे, हाँ, क्योंकि किसी ने आपको गैरेंटी नहीं दिये, क्या मैंने आपसे कभी कहा है कि मैं आपको स्वर्ग का टिकेट दिला दूँगा, मैं आपको लगातार धमकाता रहा हूँ कि चीज़ें यही होंगी, तो आपको समझना होगा कि यह आपके रूपांतरण के बारे में है, आपके साथ समस्या यह है कि, चूंकि आपने वो क्या है, वो क्या है, वैसे भी मैं कोई नाम नहीं लेना चाहता, आपने वो सारी रोमैंटिक किताबें पढ़ीं जब आप एक टीनेजर थे और फिर आप उपसे पहले तो आप खुद के साथ ही मांदार नहीं है, आपके हार्मोन असर दिखा रहे हैं, अचानक आप किसी को देखते हैं, वाह, मुझे यकीन नहीं होता, वो इतनी सुन्दर है, वो कितनी जबरदस्ट है, वो कितना हैंडसम है, वो कितना अच्छा है, हर चीज जो भी करें, आप खुद को सुन्दर बनाईए, अब अगर वे दुष्टा भरी चीजें कर रहे हैं, आप फिर भी शानदार हैं, ये बात अलग है, आप जानते हैं कि वे दुष्टा भरी चीजें कर रहे हैं, और आप तब भी शानदार हैं, ये असाधारण है, वे दुष्ट उसी तरह की परिस्थिती में थे कहीं और तो उस समय वो ये बात बता रहे थे वे पूर्वोत्तर इलाकों में ड्यूटी पर थे जहां हाथियों की काफी आबादी है तो वो एक बटालियन के लीडर है वो मेरे खयाल से 18-20 लोगों के समूह का नित्रित्व कर रहे हैं वे जंगल से होकर जा रहे हैं और उन्होंने एक बहुत बड़े हाथी को देखा हर कोई पीछे हट गया उन सभी के पास हतियार है ठीक है शक्तिशाली हतियार ये घुसपैट रोखने वाला दल है इसका मतलब वे पूरी तरह से हतियारों से लैस है वो हाथी को 100 मीटर 200 मीटर की दूरी से मार गिरा सकते हैं वो जहां से भी चाहें लेकिन वे सब पीछे हट गए क्योंकि वे वहाँ उस मकसद से नहीं है लेकिन वो मुझे ये इसी लिए बता रहा था क्योंकि इस तरह की एक परिस्थिती एक दक्षिन भारतिय व्यक्ती के साथ हुई तो अचानक उस ग्रूप में एक तमिल आदमी था जो साजिंट यानि एक हवलदार था उसने अपने हथियार नीचे रख दिये और कहा गणपती आ गए है गणेश गणेश और वो एक मंतर का पाठ करने लगा वो किसी गणपती मंतर को जानता था वो जाप करने लगा वो सामने दोड़कर हाथी के पास चला गया बस पचास फुट दूर और घुटनों के बल बैठ गया और जोर-जोर से मंतर का पाठ करने लगा हाथी ने उसे देखा ये कौन बेवकूफ है जो उसे हर तरह के नामों से पुकार रहा है जो उसे अच्छे नहीं लगते और ये लोग देख रहे हैं किस तरह का चमतकार हो रहा है हाथी बस वहां खड़ा है और ये आदमी अपने घुटनों के बल बैठा मंतर का पाठ कर रहा है हाथी बहुत तेजी से आगे बढ़ा और दो सकेंड के भीतर या शायद पांच सकेंड में वो उस आदमी के उपर था उसने उसे कुचल दिया पीछे घुमा और चला गया ये लोग भौचक के रह गए और वे उसे बस कुचले जाते देखते रह गए फिर कुच लोगों ने हतियार निकाल लिये जिस आदमी को मैं जानता था जो इस टोली का इंचार्ज था उसने उनको शांत किया क्योंकि वो पहले ही मर चुका था एक पल में वो आदमी मर गया था मैं आपसे ये इसलिए कह रहा हूँ कि कि हाथी आपके साथ जंगली हाथी आपके साथ अच्ची चीज़े नहीं करेगा बस इसलिए क्योंकि आप उसे भगवान कहते हैं आप उसे गणपती कहते हैं और उसकी पूजा करने की कोशिश करते हैं वो नहीं करेगा वो वही करेगा जो उसे करना है इसी तरह आपके घर में जो प्राणी है वो वही करेगा जो उसे करना है जो भी उसका गण है मैं सिर्फ आपके बारे में बात कर रहा हूँ आप हमेशा जीवन को एक रिष्टे के रूप में सोचते रहे हैं नहीं नहीं, मैं चाहता हूँ कि आप समझें आपके पैदा होने से पहले या जब आप पैदा हो रहे थे तब भी आपका अपनी मा के साथ भी कोई रिष्टा नहीं था ये बहुत अलोग प्रिय होने वाली है, ये लोग मेरी आलोचना करेंगे लेकिन कृपिया इसे देखिए आपका कोई रिष्टा नहीं है हमारा बस एक अस्तित्व है रिष्टा आपकी जरूरतों की वजह से बना आपने उन्हें भोजन के रूप में देखा, आप उनके पास गए आपने उन्हें अपने जीवित रहने के आधार के रूप में देखा, आपने उसे जल्दी से पहचान लिया जिस पल बच्चा पैदा होता है उसे किसी दूसरे पुरुष या किसी और महिला को सौब दें और उन्हें बच्चे की सभी जरूरतों का ध्यान रखने दें बच्चा तुरंट उनके पास चला जाएगा ये पूरी सोच कि आपको लगता है कि वो आपके पास आ रहा है क्योंकि आप मा हैं और आपने उसे पैदा किया है नहीं, सिर्फ जरूरतों के कारण वरना केवल अस्तित्व है ये अस्तित्व या तो सचेतन हो सकता है और एक अद्भुत उपस्थिती में रह सकता है और इसके लिए उपलब्ध हो सकता है या बस सरकस करता रह सकता है शुरू में आपकी मा सब कुछ थी वो सबसे अद्भुत प्राणी थी और फिर आप बड़ी हो गई आप एक किशोर बनी और आपने एक लड़के को देखा वो सबसे शांदार आदमी था पूरी दुनिया में जब आपकी मा बीच में आई अचानक आपको उनसे नफरत होने लगी हलो जब वो आदमी आया वो सबसे सुन्दर था फिर वो एक दुष्ट प्राणी बन गया या आपने ऐसा सोचा अब आप सोचती हैं कि वो सबसे बुरा इंसान है ये चलता रहता है मैं चाहता हूँ कि आप समझें कि सुन्दरता और बुराई दोनों आप बना रहे हैं मैं आपसे ये बनाने के लिए मैं आपसे ये सोचने के लिए नहीं कह रहा हूँ कि ये व्यक्ती जो कुछ भी कर रहा है वो शान्दार है ये जीवित होने का एक मूर्खता पूर्ण तरीका है ये सिर्फ इतना है कि आगर आप सब कुछ देखते हैं तो आपके पास जो भी चरम अनुभव है उसे आधार बनाएं यही विकास है आपने सांप और सीड़ी का खेल खेला है आपने वो खेल खेला है सांप और सीड़ी का खेल जब आप इस खेल को खेलते हैं तो आपका इरादा एक बार सीड़ी चड़ने के बाद वापस आने का नहीं होता आप एक सांप को नहीं चूना चाहते हैं आप एक और सीड़ी खोजना चाहते हैं एक और सीड़ी उपर जाना ये जीवन की एक सहज अभिव्यक्ती है तो एक बार जब आप अपने भीतर मिठास का एक निश्चित स्तर जान लेते हैं तो इसे नीचे मत लाइए यही आधार होना चाहिए अगला स्तर बेहतर और बेहतर होना चाहिए इसलिए जब मैंने कहा हर अभी आप यहाँ पर पर्मानंद की आंसुओं और मेरे साथ ऐसे प्यार से बैठे हैं फिर मैंने कहा यह आधार होना चाहिए इससे नीचे मत जाइए हर चीज़ को इस रूप में देखें कम से कम इतना तो हुने दें अगर यह लगातार हो रहा है बार-बार हो रहा है तो निश्चित रूप से आप एक और सीड़ी ले लेंगे बस थोड़ा सा समय लगेगा नीचे मत आईए मैंने बस यही कहा है और कृप्या उसका एक बुरे प्राणी के रूप में वर्णन न करें बिचारा आदमी यह हुआ यह हुआ मुझे लगता है कि मैं आपको बता चुका हूँ हो सकता है कि इन दिनों में से पहले मैं आपको बता चुका हूँ मुझे याद नहीं है लेकिन मुझे इसे फिर से बताना चाहिए शंकरन पिल्लई ने सोचा कि उसकी पतनी का चक्कर चल रहा है उसने एक जासूस को काम पर रखा, मैं इसे जल्दी जल्दी कह रहा हूँ सिर्फ आपको याद दिलाने के लिए। उसने कहा, मुझे उसके खिलाफ सबूत चाहिए। तो जासूस घर के बाहर इंतजार कर रहा था, उसकी पतनी घर से बाहर निकली, उसने उसका पीछा किया, तो वो एक पार्क के पास गाड़ी पाक करके अंदर चली गई। एक आदमी बेंच पर बैठा था, जैसे ही उसने इसे देखा, वो दोड़ता हुआ आया, वो दोड़त मिल गए हैं जो आप चाहते थे सिर्फ एक दिन में मैंने अपना काम किया मेरे पास इसका सबूत है ये वीडियो देखिए शंकरन पिल्लाई ने वीडियो देखना शुरू किया और कहा नहीं मैं इस पर विश्वास नहीं कर सकता ये इस पर विश्वास नहीं कर सकता जासूस बुला आप किस पर विश्वास नहीं कर सकते, ये एक वीडियो है, ये बनाया हुआ नहीं है, ये वही वीडियो है, जिसे मैंने अभी लिया है, उसने कहा बात वोक नहीं है, मूर्क मैं विश्वास नहीं कर सकता कि वो इतनी मज़ेदार है। इसलिए 15 दिनों के बाद जब आदमी कहीं दूर चला जाता है तो आप देखेंगे कि वो कितना मज़ेदार था खुद के साथ ऐसा मत कीजिए झाल जादार थादार थार थादार थादार थास वो कितना मत कीजिए एसा मत कीजिए ऑादार थासर है